तो स्वागत है आप सभी का GyapanAcademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग थोड़ा सा इमोशनल हो जाने वाले हैं, क्योंकि इमोशनल बातें ही होंगी आज के इस वीडियो में। टॉपिक ही इमोशनल है तो फिर मैं ही क्या कर सकती हूँ। टॉपिक का नाम है marsiya. नाम सुनकर लग रहा है कि हाँ मर्जे मरने और जीने से रिलेटेड है, तो जी हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं, मरने जीने से रिलेटेड है और इसीलिए ये टॉपिक इमोशनल है। लेकिन हम लोगों को इमोशनल नहीं होना है, इस टॉपिक को समझना है ताकि आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन ना छूटे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और marsiya को समझते हैं कि आखिर marsiya kise kahte hai. Urdu grammar का ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। देखिए, गज़ल हो गया, नज़्म हो गया, marsiya या फिर जितने भी मतलब urdu shayri में जितने भी टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसीलिए urdu shayri के जितने भी टॉपिक है एक एक करके मैं आप लोगों को पढ़ाते चली आ रही हूँ। तो आज के इस वीडियो में चलिए समझते हैं हम लोग marsiya को। marsiya kise kahte hai? देखिए, marsiya जो है ना, ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ रिसा से मिलकर बना हुआ है। अरबी भाषा का एक लफ्ज़ है रिसा, उससे मिलकर बना है marsiya. रिसा का मतलब होता है रोना और मातम करना। रिसा का मतलब क्या होता है? रोना और मातम करना। तो अब यहाँ पर एक सवाल दिमाग में खटकता है कि आखिर एग्जैक्टली marsiya कहते किसे हैं? रोना और मातम करना मतलब इसी से रिलेटेड है marsiya. तो चलिए समझते हैं। marsiya उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी मरने वाले के औसाफ व फ़ज़ाइल बयान किए जाएँ और रंज व गम का इजहार किया जाए। I hope आप लोगों को थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। चलिए एकदम विस्तार से समझ लेते हैं। marsiya उस नज़्म को कहते हैं। यहाँ से तो एक बात डायरेक्ट क्लियर हो जा रही है कि marsiya नज़्म यानी कि कविता की तरह ही लिखी जाती है, यानी कि शेर और शायरी के अंदाज़ में ही marsiya को लिखा जाता है। ठीक है, तो marsiya उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी मरने वाले के औसाफ व फ़ज़ाइल बयान की जाए और रंज व गम का इजहार किया जाए। मतलब क्या? मतलब जिस नज़्म में, जिस कविता में किसी शख्स की मौत पर रंज व गम का इजहार किया गया हो और उस शख्स जिसकी मौत हुई है उस शख्स के बारे में बताया गया हो, मतलब उस शख्स की खूबियों को बयान किया गया हो, उस शख्स के औसाफ व फ़ज़ाइल बयान किए गए हो, उस शख्स के बारे में बताया गया हो, उस शख्स की विशेषताओं को बताया गया हो और रंज व गम का इजहार किया गया हो, तो उस नज़्म, उस कविता को क्या कहेंगे आप लोग? marsiya कहेंगे। मतलब कि आप एक लाइन में यूँ कह सकते हैं कि जिस नज़्म में किसी शख्स की मौत पर रंज व गम का इजहार किया गया हो और उस शख्स की खूबियों, उसके औसाफ व फ़ज़ाइल बयान किए गए हों, तो उस नज़्म को कहा जाता है क्या? marsiya. ठीक है, आप लोग जिस तरह चाहे, देखिए टॉपिक समझना इंपॉर्टेंट है, बाकी तो डिफिनेशन आप लोग खुद से ही बना सकते हैं, खुद से ही लिख सकते हैं। तो I hope आप लोग को marsiya समझ में आ गया होगा। marsiya समझ गए तो डिफिनेशन जो परिभाषा है आप लोग खुद से ही लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो marsiya समझ में आ गया? अगर समझ में आए तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ रही हैं। प्लस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अभी तक लाइक नहीं किए तो शेयर कर दे चारों तरफ, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अब समझते हैं marsiya की चार किस्में होती हैं, यानी कि चार टाइप होता है, फोर टाइप्स ऑफ marsiya.
ठीक है, उर्दू में marsiya के कितने टाइप? तो चार टाइप। पहला है रस्मी marsiya, दूसरा है कौमी marsiya, तीसरा है shakhsi marsiya और चौथा है मजहबी marsiya. अब यहाँ पर मेरी बात को आप लोग ध्यान से, एकदम ध्यान से सुनिएगा। marsiya का मतलब जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि किसी की मौत पर रंज व गम का इजहार करना और उस शख्स की खूबियों और औसाफ़ व फ़ज़ाइल को बयान करना शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखकर, तो उसको क्या कहते हैं? marsiya. ठीक है, अब सुनिए, हमारे इमाम हुसैन और करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं, अगर उनकी मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए नज़्म लिख देना और हमारे इमाम हसन हुसैन जो हैं उनकी खूबियों को बयान करना, उनके औसाफ़ व फ़ज़ाइल को बयान कर देना उस नज़्म में, तो क्या उस नज़्म को marsiya कहेंगे? तो बेशक उसी को तो कहते हैं marsiya. marsiya उसी को कहते हैं कि जिस नज़्म में शुहदाए करबला यानी कि करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं, अगर उनकी मौत पर रंज व गम का इजहार किया गया हो जिस नज़्म में, और हमारे इमाम हसन हुसैन जो हैं उनकी औसाफ़ और फ़ज़ाइल और उनकी खूबियों को बयान किया गया हो, तो उस नज़्म को क्या कहते हैं? marsiya. और marsiya का एक और नाम है, आप यूँ कह सकते हैं karbalai marsiya. karbalai marsiya क्यों नाम दिया गया है? क्योंकि करबला में शहीद होने वाले के ऊपर जो marsiya लिखा गया है, लिखा जाता है, उसको कहते हैं karbalai marsiya. तो आप marsiya बोलिए या फिर karbalai marsiya बोलिए, दोनों का मतलब एक ही है, दोनों आप कह सकते हैं। marsiya का भी मतलब मतलब ज़्यादातर लोग यही समझते हैं कि करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं उनके ऊपर जो marsiya लिखा जाता है उसको कहते हैं, मतलब उनकी मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए जो नज़्म लिखी जाती है उसको कहते हैं marsiya. लेकिन अगर किसी अपने लोगों यानी कि अपने रिश्तेदारों की मौत हो जाती है, मान लीजिए मैं हूँ, मेरे तो बहुत सारे रिश्तेदार होंगे, आप लोग हैं, आप लोगों के भी बहुत सारे रिश्तेदार होंगे, मतलब हर इंसान के अपने अपने रिश्तेदार होते हैं और ढेर सारे रिश्तेदार होते हैं। ठीक है, मेरे वालिदैन होंगे, मेरे वालिद और वालिदा, यहाँ तक कि मेरे भाई बहन, फुफ्फा फुफ्फी, चचा चाची, मतलब बहुत सारे रिश्ते होते हैं। ठीक है, तो अगर मेरे रिश्तेदार में से, मतलब खुदा ना करे ऐसा हो, लेकिन अगर मेरे रिश्तेदार में से किसी की मौत हो जाती है और उस शख्स की मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए नज़्म लिख दी गई, यानी कि कविता लिख दी गई जिसमें रंज व गम का तो इजहार है, प्लस उस शख्स की जिसकी मौत हुई है उस शख्स की खूबियों को भी बयान किया गया है, तो क्या उस नज़्म को, उस कविता को आप लोग marsiya कहेंगे? ये सबसे बड़ा सवाल है। तो याद रखिएगा, marsiya तो कहेंगे लेकिन उसको shakhsi marsiya कहेंगे, क्योंकि किसी शख्स की मौत पर वो marsiya लिखी गई है तो उसको कहेंगे shakhsi marsiya. तो यहाँ पर दो पॉइंट, दो टॉपिक समझना ज़रूरी है, एक karbalai marsiya और एक shakhsi marsiya. karbalai marsiya को आप नॉर्मली marsiya भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो karbalai marsiya तो आप लोग समझ चुके हैं, करबला में शहीद होने वाले के ऊपर अगर marsiya लिखी गई तो उसको कहते हैं क्या? karbalai marsiya. लेकिन अगर किसी नॉर्मल इंसान की मौत हो गई है, मतलब किसी अपने रिश्तेदारों की मौत हो गई है, ठीक है, तो अगर किसी अपने रिश्तेदार, किसी साधारण इंसान की मौत पर marsiya लिखी जाती है तो उस marsiya को कहेंगे shakhsi marsiya, क्योंकि किसी शख्स की मौत पर वो marsiya लिखा गया है तो उसको कहेंगे क्या, shakhsi marsiya. यही दोनों चीज़ आप लोगों को, दोनों टॉपिक समझना ज़रूरी होता है क्योंकि क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है। बाकी जितने भी चार टाइप में लिखी हूँ ना, इससे क्वेश्चन पूछने वाला है नहीं, बस याद कर लीजिएगा कि अब marsiya की चार किस्में, रस्मी marsiya, कौमी marsiya, shakhsi marsiya और मजहबी marsiya, बस बात खत्म। आगे बढ़ते हैं, पहला marsiya कौन है? ठीक है, पहला marsiya, पहली बार marsiya किसने लिखा और उस marsiya का नाम क्या है? तो याद रखिएगा पहला marsiya का नाम है नौ सरहार, जिसको लिखे थे अशरफ बेअबानी ने पंद्रह सौ तीन ईस्वी में। पंद्रह सौ तीन में अशरफ बेअबानी पहले marsiya निगार बन गए, पहला marsiya नौ सरहार लिखकर। ठीक है, तो याद रखना है, क्वेश्चन पूछता है कि उर्दू का पहला marsiya कौन है, ऑप्शन में दिया रहेगा नौ सरहार। लिखने वाले कौन है, यानी कि marsiya निगार कौन है, marsiya लिखने वाला marsiya निगार कहलाता है, तो अशरफ बेअबानी है। ठीक है, अब समझ लेते हैं marsiya की अज्जाए तरकीबी। marsiya की अज्जाए तरकीबी का मतलब होता है क्या क्या चीज़ें marsiya में होनी चाहिए जिसके वजह से marsiya को पहचाना जा सके, जो जो चीज़ें marsiya में एकदम ज़रूरी है, ठीक है, उसी को कहते हैं क्या, marsiya के अज्जाए तरकीबी। तो टोटल आठ है, कहीं कहीं आप लोगों को नौ मिलेगा लेकिन आठ ही होता है, ये याद रखिएगा। ठीक है, तो marsiya की पहली जो अज्जाए तरकीबी है वो है तमहीद या फिर चेहरा। क्वेश्चन पूछा था कि marsiya की तमहीद को क्या कहते हैं, ऑप्शन में दिया था चेहरा, तो marsiya की तमहीद को ही तो चेहरा कहते हैं। और यहाँ पर स्टूडेंट छोड़कर चले आए थे, जो स्टूडेंट पढ़े होंगे उनको समझ में आया होगा और वो चेहरा टिक करके आए होंगे। तो याद रखिएगा marsiya की तमहीद को ही चेहरा कहते हैं। ठीक है, तो पहला अध्याय तरकीबी तमहीद या फिर चेहरा हो गया, दूसरा सराफा, रुखसत, आमद, रिजिज, जंग, शहादत और दुआ। ये आठ जो है ना marsiya की अज्जाए तरकीबी है, याद रखना है। I hope आप लोग marsiya समझ गए होंगे। कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि हाँ marsiya समझ में आया कि नहीं, और जितने भी टॉपिक आज के इस वीडियो में आप लोगों को समझाई समझ में आए तो कमेंट में लिखकर बताना है, और प्लस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर देना है ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और marsiya को समझ सके। बस इतना ही है टॉपिक, marsiya ख़त्म, दी एंड हो गया। ज़्यादातर क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में marsiya से नहीं पूछे जाते हैं, जो क्वेश्चन पूछे जाते थे और पूछे जाते हैं वो मैं आप लोगों को हर एक चीज़ बता दी। तो अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और I hope आप लोग लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, और अगर आप लोग पहले से सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें, लाइक नहीं किए हैं तो, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। ठीक है, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।